हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आपसे एक चोटी सी रिक्वेस्ट है अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज प्लीज इसे लाइक जुरूर कीजिए इन दिनों वाइट हैर की प्रॉबलम बहुत आम हो गई है क्योंकि इसकी कई वज़े हैं खराब खान पान से लेकर अनहेल्दी लाइफस्टाइल के कारण ये समस्या उत्पन हो रही है इसके अलावा शरीर में विटामिन ए की कमी की कारण भी समय से पहले बाल सफेद हो रहे हैं ऐसे में आपको अपने लाइफस्टाइल को भेतर करने के अलावा शरीर में विटामिन ए की कमी को दूर करने की जुरूरत है इसके लिए आप अपनी डाइट में विटामिन A वाले फूर्स को शामिल कीजिए और उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो साइट में बेल आइकन है उसे प्रेस करतीजिए ताकि हमारे आने माले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें जी हाँ दोस्तों पहले नमबर पे आता है कद्दू यानि की पंपकीन इसे अपनी डाइट में शामिल कीजिए और जादा से जादा कद्दू खाईए कद्दू में परियाब तवात्रा में विटामिन ए होता है इसके अलावा और भी कई पोशक तत्व इसमें मौजूद होते हैं और इसमें विटामिन ए परचूर मत्रा में पाया जाता है क्योंकि रोजाना एक कटोरी गाजर खाने से शरीर को भरपूर विटामिन ए की प्राप्ति होती है इस वज़े से गाजर खाने से सफेद बालों की जो प्राबलम है वो दूर होती है इसके अलावा गाजर बालों का विकास भी बहतर करता है और जड़ों को मजबूत बनाता है जिससे बालों का तूटना बहुत कम हो जाता है तीसरे नमबर पे आता है टमाटर टमाटर में एंटी ऑक्सिडेंट के साथ साथ विटामिन A भी बहुत ज़्यादा पाय जाता है। टमाटर में क्रोमियम पाय जाता है जो शरीर में बलड शुगर लेवल को कंट्रोल रखता है। इसके अलावा टमाटर सफेद बाल दूर करने में भी मदद करता है। रोजाना टमाटर खाने से सकेल्फ की समस्या भी दूर होती है। और जो सकेल्फ में खुझली होती है उसकी समस्या बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। चोथे नमबर पे आता है दूद। दूद विटामिन A का बहुत अच्छा सोर्स माना जाता है। जो हड़ियों की विकास और कोशिकाओं को बढ़ाने में मदद करता है इसी परकारिय सफेद बालों के लिए भी फायदे बंद होता है दूद पीने से सफेद बाल कम होते हैं साथ ही ये बालों को जड़ से मजबूत करने का भी काम करता है अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे ज़्याद ज़्यादा शेयर कीजी और हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजी फिर मिलते एक नए वीडियो के साथ थैंक यू